Zerodha Me IPO kaise kharide या कैसे बाय करें या कैसे अप्लाई करें। बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, मैं आपको डिटेल में जो है पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं समझाता हूँ। तो सबसे पहले आपने देखा ये Zerodha की ऐप जो है वो खुली हुई है। इसमें आपको सबसे नीचे ये बिड्स वाला एक सेक्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑक्शंस, IPO और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ का ऑप्शन मिलेंगे। इसमें ये IPO वाला जो सेक्शन है यहाँ पे जाके आप इसमें अप्लाई करेंगे। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको जो है समझनी है। सबसे पहले मैं एक एक करके चीज़ें आपको समझा देता हूँ। ये बताता है कि कौन-कौन से IPOs इस समय खुले हैं। तो जिसके सामने आपको ये अप्लाई वाले जो बटन आपको दिख रहे हैं ये अभी खुले हुए हैं, और जिनमें आपने पास्ट में अप्लाई किया हुआ है वो आपको यहाँ अप्लाइड सेक्शन में दिख जाएंगे। ठीक है, इसके बाद दूसरी चीज़ जो है वो है कंपनी का पूरा नाम क्या है और शॉर्ट नेम क्या है। ये आपको जैसे यहाँ दिख रहा है Yash optics and lens limited और शॉर्ट में यश ऑप्टिक्स। तो इसी तरह से पूरा नाम, शॉर्ट नेम, पूरा नाम, शॉर्ट नेम, ये सेकंड चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। IPO किस डेट को खुल रहा है, जो डेट पहले लिखी है उस दिन सुबह जो है ये IPO खुलता है, और जो डेट लास्ट में लिखी है उस दिन शाम को ये IPO बंद होता है। तो ये जो है IPO के खुलने और बंद होने की जो डेट है वो इसके सामने लिखी हुई है। आप पहली डेट वाले दिन या उसके आगे या लास्ट डेट पे या उससे पहले आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने की जो प्राइस रेंज होती है वो नॉर्मली इस तरह से रेंज होती है। अभी आप बोलेंगे कि दो नंबर सर क्या लिखे हैं, तो नॉर्मली जब IPO आता है तो ऐसा बोला जाता है, जैसे इसमें आपको पचहत्तर दिख रहा है और इक्यासी दिख रहा है, तो यानी प्राइस रेंज पचहत्तर रुपये से लेकर इक्यासी रुपये में रखी गई है। इसका क्या मतलब है समझिए, यानी आपके पास ऑप्शन है कि आप बोलें कि भाई मैं पचहत्तर रुपये में ख़रीदने को तैयार हूँ या मैं इक्यासी रुपये में ख़रीदने को तैयार हूँ, या इसके बीच में कहीं भी आप बोलो कि मैं छिहत्तर रुपये में ख़रीदने को तैयार हूँ, तो आप अपना प्राइस बता सकते हैं। तो यदि मान लीजिए कि आपने पचहत्तर रुपये का प्राइस लगाया, मान लीजिए ये पहला वाला जो है यश ऑप्टिक्स इसके लिए, तो लेकिन अगर ये जो है वो पूरा भर गया IPO और टू टाइम्स भर गया, थ्री टाइम्स भर गया, तो उस केस में क्या है कि फाइनल प्राइस इक्यासी रुपये डिसाइड होगा। और उस केस में अगर आपने पचहत्तर रुपये पे अगर आपने IPO में अप्लाई किया है तो आपको शेयर नहीं मिलेंगे गारंटीड। ठीक है, तो ये जो है रेंज का मतलब होता है। अब हम देखते हैं कि इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो जिसमें अप्लाई करना है ये अप्लाई वाला बटन आप दबाएंगे और ये आपके सामने जो है इंफॉर्मेशन आ जाएगी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन होती है दोस्तों वो होता है आपका red herring prospectus. Red herring prospectus एक का बहुत ही लंबा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें उस कंपनी के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। तो इसको आपको जो है वो अगर एनएसई का IPO है तो एनएसई, बीएसई का IPO है तो बीएसई, वहाँ से आपको जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इस तरह से आपकी एक जिप फाइल डाउनलोड होगी, आपको उसको अनजिप करके उसके अंदर जो भी कंटेंट है वो आपने जो है वो देखना है। तो, तो देखिए ये जो है ये पूरा आरएचपी है आपके सामने। इस तरह से आप उसको किसी में भी खोल लें। मान लीजिए मैं इसको ड्राइव में जो है मैं खोल लेता हूँ और ये सारा कंपनी का इंफॉर्मेशन है जो आपको यहाँ पे पूरे डिटेल में दिया रहता है कि कितने शेयर बेच रहे हैं, कंपनी क्या करती है, कंपनी में क्या क्या रिस्क है, कंपनी में क्या क्या आगे फ्यूचर अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो ये बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट है और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप, अगर आपके पास टाइम हो तो प्लीज़ इसको पूरा पढ़ें और उसके बाद आप जो है वो देखें कि आपको इसमें अप्लाई करना है या नहीं करना है। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से बात करें और उनके जो है एडवाइस के बेसिस पे भी आप ये कर सकते हैं। ठीक है, इसमें एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि इसमें कुछ जो आईपीओज़ हैं वो एसएमई आईपीओज़ होते हैं। जैसे आपके सामने ये है, जो एसएमई आईपीओज़ जो होते हैं उसमें जो आपकी मिनिमम क्वांटिटी जो होती है वो बहुत बड़ी होती है। और अगर आपको इसमें अप्लाई करना है तो आपको देखिए, अगर आप इसमें अप्लाई करने जाएंगे तो कम से कम एक क्वांटिटी का लॉट जो है वो सोलह सौ रुपये है। तो सोलह सौ इंटू एटी वन आपको इतना बड़ा अमाउंट जो है वो आपको कम से कम भरना पड़ेगा। और ये S M E I P Os जो हैं वो मैं आपको बता दूं, जैसे ये जो यश ऑप्टिक्स है ये नॉर्मली जो है वो काफ़ी जो है रिस्की टाइप के आईपीओज़ होते हैं। ये बहुत स्मॉल कंपनीज होती हैं जो एसएमई इमर्ज करके हमारा एक मार्केट जो है वो मार्केट में एक एक्सचेंज है जो एनएसई पे ही होता है, लेकिन उसको एसएमई इमर्ज बोलते हैं। तो ये उस पे लिस्ट होते हैं। तो इस तरह को, को आप अगर ना अप्लाई करना चाहें, स्किप करना चाहें तो आपकी मर्जी है। ये देखिए दूसरा भी एसएमई IPO है, तीसरा भी एसएमई IPO है, चौथा भी एसएमई IPO है। देखिए सारे IPO जो अभी खुल रहे हैं सब एसएमई वाले IPO हैं। और ये पांचवा जो है केएफ इंफ्रा, इंफ्रा ये भी एसएमई IPO है, ये भी एसएमई IPO है और ये भी एसएमई IPO। तो सारे ही IPO जो हैं वो एसएमई IPO हैं। पर मैं आपको प्रोसेस में बता देता हूँ। तो अप्लाई करने के लिए आपको जो है वो अप्लाई बटन पे जाना है। और मैं नॉर्मली जो बिगिनर है उनको मैं सजेस्ट नहीं करता हूँ कि एसएमई में जो अप्लाई करें, बट जो, जो रेगुलर IPO होंगे तो आपको दस हज़ार से बीस हज़ार के बीच में अप्रॉक्सीमेटली पैसा लगता है। लेकिन एसएमई IPO होते हैं तो उनमें पैसा जो है वो एक लाख दो लाख रुपए जो है कम से कम लगता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको मिनिमम क्वांटिटी जो है दी होती है कि कम से कम कितनी क्वांटिटी में आपको अप्लाई करना पड़ेगा। प्राइस रेंज दोबारा से लिखी है, डेट दोबारा से लिखी है। ठीक है, अब आप यहाँ पे जो है वो अप्लाई करने का आपका सारा जो है इशू साइज़ क्या है, क्या आपके ऊपर कोई डिस्काउंट एप्लीकेबल है, लॉट साइज़ क्या है दोबारा लिखा रहता है, और IPO का स्टेटस अभी क्या चल रहा है वो यहाँ लिखा रहता है। यानी 27 तारीख को खुला है, 3 अप्रैल को ये बंद हो जाएगा, 4 अप्रैल को आपको शेयर्स जो हैं वो अलॉट होंगे अगर हुए तो।
अगर नहीं अलॉट हुए तो आपको पाँच तारीख को उसका जो है रिफ़ंड मिल जाएगा। और नॉर्मली ये ये आजकल क्या होता है, आजकल हम लोग पैसा ब्लॉक करते हैं तो उसमें पैसा कंपनी के पास नहीं जाता है, आपके अकाउंट में ही ब्लॉक्ड रहता है। तो यानी वो जो है पाँच तारीख को आपका वो पैसा जो है अनब्लॉक होगा और पाँच तारीख को अगर शेयर आपको अलॉट हुए हैं तो आपके डीमैट में आ जाएंगे और आठ तारीख को उसकी जो है लिस्टिंग होगी। उस दिन आप चाहें तो उन शेयर को जो है अगर आप सेल करना चाहें तो सेल कर सकते हैं और 18 तारीख को ये सारा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आपके लिए आठ तारीख की लिस्टिंग है, अगर आपको मिले तो पाँच तारीख को जो है वो आपके डीमैट में आ जाएंगे, नहीं मिले तो पाँच तारीख को आपका जो ब्लॉक हुआ है अमाउंट वो अनब्लॉक हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है और ये देखिए, तो अभी इसमें इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, पहले आपको आपकी यूपीआई आईडी जो है वो डालनी है, जो कि आपका जो है वेरीफाइड यूपीआई आईडी हो। तो मेरे केस में आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने यूपीआई आईडी दी हुई है जो आपको ब्लर दिखाई दे रही है, और यहाँ पे ये okay H D F C bank है। यहाँ पे फिर आपको ये जो ब्लर जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे मेरी यूपीआई आईडी लिखी हुई है। और नीचे आप देखेंगे तो नीचे आपके जो है यहाँ पे आप जो है बिड्स प्लेस कर सकते हैं। बिड का मतलब बोली लगाना, और आप यहाँ पे तीन बोलियाँ आप लगा सकते हैं। जैसे आप चाहें तो, तो ऐसा बोल सकते हैं कि भाई एक हज़ार छः सौ जो है मुझे पचहत्तर रुपये पे दो। फिर आप बोलेंगे एक और कि भाई एक हज़ार छः सौ मुझे एक काम कीजिए आप अठहत्तर रुपये पे दो। और तीसरा मैं बोलता हूँ, तीसरा इक्यासी रुपये पे, तो पचहत्तर अठहत्तर इक्यासी। अब इस केस में क्या है कि अगर मान लीजिए ये जो IPO है वो पूरा नहीं भरा तो आपको पचहत्तर में भी मिल जाएगा, अठहत्तर में भी मिल जाएगा, इक्यासी में भी मिल जाएगा। लेकिन अगर IPO पूरा भर गया तो ये बिड आपकी कैंसिल हो जाएगी, ये बिड आपकी कैंसिल हो जाएगी, सिर्फ यही जो सबसे टॉप अमाउंट वाली जो बिड है वही लगेगी। तो नॉर्मली मैं लोगों को ये सजेस्ट करता हूँ, जैसे मैं ये बिड डिलीट कर देता हूँ मैं दोबारा से, तो आपकी ये एक जो बिड है आप उसको जो है वो, वो आप हाईएस्ट प्राइस पे ही रखें। तो उससे क्या है कि अगर ये IPO जो है टू टाइम्स टेन टाइम्स ऐसे जब भरता है तो आपको मिलने के चांसेस हैं। अच्छा, चांसेस जो हैं वो ऐसा नहीं है कि आपने टॉप प्राइस लगाया तो आपको मिलेगा ही। फाइनली जो है वो ये लॉटरी सिस्टम होता है। अगर वन एक्स से ज़्यादा अगर भरता है तो, तो रिटेल के लिए लॉटरी सिस्टम होता है और उसके थ्रू आपको ये अलॉट होता है। ठीक है, तो ये भरने के बाद और ये करने के बाद आपको कितना पैसा आपके जो है वो यूपीआई वाला जो बैंक अकाउंट है उसमें होना चाहिए, वो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है। और ये आपके पास है तो फिर आप यहाँ से इसको टिक करके और ये सबमिट वाला जो बटन है इस पर प्रोसीड करेंगे। तो मैं इसको इस तरीके से ये क्लिक कर देता हूँ और इसके बाद मैं यहाँ से इसको मैं प्रोसीड करता हूँ। तो अभी देखिए ये क्या आपको स्क्रीन पे दिखा रहा है कि एप्लीकेशन इन प्रोसेस, यानी आपकी एप्लीकेशन प्रोसेस में चली गई है। आपको यूपीआई का एक मैंडेट आएगा, यानी कि आपको आज शाम से पहले पहले जो है वो एक आपकी जो भी यूपीआई ऐप है, मेरे केस में जीपे है, तो वो जीपे पे मुझे एक मैंडेट आएगा जहाँ पे जो है वो IPO के आ, जो हमने अमाउंट यहाँ पे जो था 135 के आसपास, उतना अमाउंट को ब्लॉक करने की रिक्वेस्ट आएगी। तो उसको आपको जो है वो एक्सेप्टेड बाय this time, तो उसको आपको इस समय, यहाँ आपके सामने जो समय लिखा है, ये आज मैं जब वीडियो बना रहा हूँ तो यहाँ पे एक अप्रैल को मैं वीडियो बना रहा हूँ और मेरे सामने लिखा है कि तीन अप्रैल को पाँच बजे से पहले पहले मुझे जो है IPO एप्लीकेशन कंप्लीट करनी है। और IPO एप्लीकेशन कंप्लीट करने के लिए वो मैंडेट जो है, ये जो मैंडेट मुझे भेजा गया है जो मेरी यूपीआई आईडी पे, उसको अप्रूव करना ज़रूरी है। तो ये मेरे यहाँ पे लिखा है। अब इसके आगे आप इसके डिटेल वगैरह जो है वो यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको आपकी बिड मॉडिफाई करनी है तो आप यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं, ले, लेकिन ये मॉडिफाई सिर्फ आपके यूपीआई मैंडेट क्लियर होने के बाद ही होगा, या आपको लगता है कि नहीं गलत अप्लाई कर दिया है तो एक कैंसिल वाला बटन है, यहाँ से कैंसिल कर सकते हैं। अब इसके आगे आपको सिर्फ आपकी यूपीआई जो ऐप है उसमें आपको जो है मैंडेट को क्लियर करना है। मैंडेट क्लियर होने के बाद आपकी एप्लीकेशन जो है एक्सेप्ट हो जाएगी और यहाँ पे आपको स्टेटस जो है वो एक्सेप्टेड एप्लीकेशन का मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप Zerodha में बड़ी ही आसानी से, बड़ी ही सिंपल तरीके से आप किसी भी IPO में अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे यहाँ पे मैंने आपको दिखाने के लिए यश ऑप्टिक्स में मैंने अप्लाई किया है और इस तरह से आप भी किसी में भी IPO में अप्लाई करना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। Thank you very much, have a good day, bye bye.